हालो फ्रेंड, फार्मा साहिन में आपका स्वागत है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, बी फार्मा 6 सेमेश्टर, हर्बल डेक्ट टेक्नोलोजी, राजियू गांधी, इनुष्टी आफ हेल्स साहिन का नाटका का यह कुश्चन पेपर है, जो की 1K2 उग्जाम के लिए क स्वाट कुश्चन के बारे में बात करेंगे, जो की स्वाट कुश्चन, एक कुश्चन दो नंबर का है, टोटल 10 कुश्चन है, जो की 1K2 के एक्जाम में, यह स्वाट कुश्चन सेक्शन A में रहता है, यह सेक्शन C में है, तो सबसे पहले हम इसी के बारे में बात करेंग जिसमें से पहला कुश्चन है और अस्वा एन्ले है वाट रास्वा एन्ले सबसे परला हम जाने गे अस्वा क्या होता है अस्वा आर सेल्फ जन्रेटेड है हर्वल खरमेंटेशन और टेडिशनल आर्फेधिक सिस्टम बैर एलकोहुलिक मेड कमेंट जो अस्वा होता है यह एल्कॉहलिक मेड कमेंट होता है प्रिपेर्ड वाई अलाव इंदे हर्वल जूस इसमें हर्वल जूस भी सामल रहते हैं दियर अगला है ले ले क्या होता है ले आफ लेहाम ले है जिसको लेहाम के नाम से जाता है इसा सेमी सॉलिट जो की सेमी सॉलिट होता है थेक्न इस्ट्रेक्ट यह सेमी सॉलिट इक्स्ट्रेक्ट होता है प्रिपेर्ड इन मीडियम आफ सुगर अथवा जेजरी सम अब दा पॉपलर लेयर्स यूजर इन आउरुवेदा आर चम्प्रास इस अप पॉपलर लेयर कंजूम टू रिद्यूस फड्यू इंप्रूव हेल्थ एंड इम्मुनिटी एंड रिवाटराइज दा बॉडी मेने चमप्रास लेयर के अंतरग्य आता है जो कि फवटि और फवडियूस करने एंग़ोड करता है इंप्रूब करता है इंद्यून रिकाहई को एक्टिव प्रोडॉक्ट इक्सक्लिशल्वी गॉंटेनिंग एक्टिसट्व सb desarrollo सब्सक्षा키 सव लगे कि स्व लिएला सब्सक्राइब गाल। या more such herbal preparation जो कि हरवल मेडिक्ट मेडिक्ट का रिफनेशन है इसको आप लिख सकते हैं या फिर बहुत सिंपल रिफनेशन यहां दिया गया है इसको भी लिख सकते हैं products made from botanical या plants that are used to treat disease maintenance health are called herbal products botanical products या phytomedicine ऐसे product जो कि botanical या plant से प्राप्त के जाते हैं बनाया जाते हैं किसलिए disease को दूर करने के लिए उसे हम herbal products के नम से जानते हैं medicinal product जिसे botanical products या फिर phytomedicine के नम से भी जाना जाता है अगला कुश्चन है what are probiotics probiotics क्या होता है और उसका example देना है probiotics are made up of good bacteria probiotics जो होते हैं यह अच्छे bacteria से बनाय जाते हैं जो कि हमारी body के लिए बहुत ही लाबदायक होते हैं that helps keep our body healthy and working well this good bacteria help you in many ways including fighting of bad bacteria इसका example है lactic acid bacteria जिसे यह लेबी के नम से भी जाना जाता है gram positive microbes that have been used for centuries in food products यंगल चीस एंड पिकल्स तो probiotics जो कि अच्छे bacteria से बनाय जाते हैं और हमारी body के लिए काफी अच्छे होते हैं body को healthy बनाय रखते हैं और bad bacteria को kill करते हैं या फिर उनसे लड़ते हैं जिसे probiotics के नम से जाना जाता है इसका example है यह लेवी lactic acid bacteria अगला question है what are basic principles involved in homeopathy the basic principle of homeopathy is that a substance that triggers a certain disease can also be used to treat disease the first principle of homeopathy is simlia, simbers, corn tears, leds like, cure likes law of simlia, law of simplex, law of minimum dose जो कि यह principle है homeopathy का अगला question है mention two examples of nutraceuticals used in treatment of cancer सबसे परले हम जाने कि nutraceutical होता क्या है उसके बाद में nutraceutical का क्या use होता है in cancer में a nutraceutical is defined as any substance that is a food या part of food and provide medical and health benefits including the prevention and treatment of disease food या food के किसी part में जो vitamins, fatty, acid या fibers पाए जाते हैं जो कि बीमारी से लड़ते हैं उन्ही को nutraceutical के नम से जाना जाता है nutraceutical urine treatment of cancer nutraceutical का क्या use होता है cancer में vitamins, minerals, probiotics and prebiotics जो की cancer में use के जाते हैं in nutraceutical fatty acid जिसमें lecithin, conjugated, linolenic acid and dietary fibers में soluble fibers and insoluble fibers ये सब help करते हैं cancer को ठीक करने में अगला बुस्टन है गिप दा तू एक्जम्पल ओफ वैक्स यूरीं herbal cosmetics herbal cosmetics is defined as the beauty product which process desirable physiological activities such as skin healing में smoothening appearance, enhancing and conditioning properties with the help of ingredients emulsifying wax is one of the essential ingredient to make lotion and creams emulsifying wax जो की lotion और cream कुपनाने में use के जाते हैं ता मोस्ट कॉमनली यूज वेटेबल वैक्स इन कॉस्मेटिक्स फॉर्मुलेशन और कॉर्णुलिवा एंड जोवा जो की वैक्स के एक्जम्पल हैं जो की अगला कॉश्चन है वाटा दा आइडियल रिक्वार्मेंट ऑफ भस्मा सोधन जिसका प्यूरी प्यूर्मुलेशन किया जाता है वेरन पाउडरिंग में चैलान इस्ट्रिंग धवन कुवासिंग गैलान फिल्रिरिंग एंड पूतान हीटिंग वर्डान ट्रिचुरिंग अगला कॉश्चन है लिष्ट एनी फोर प्लांट बेस इंडेस्ट्रिस इंडिया जिसमें अमिल फार्मसुटकल न्यू डिलही आता है चार्ग फार्मसुटकल मुंबई भारती रासंगे कोलकाता एंड दा हिमालिया ड्रेक को बैंगलोर जो की फोर प्लांट बेस इंडेस्ट्रिस इंडिया फिचार है अगला कॉश्चन है मेंसंदा कॉंश्टिट्रॉंट एंड यूस ऑप इस्प्राय रूलना इसका यूस बताना है और इसमें कौन-कौन से कॉंश्टिट्रॉंट पाई जात पैंटेनोइक एसिड डिकोसा हेक्जनोइक एसिड जिसको दी एचे के लाम से भी रहना जाता है और की डोनीक एसिड एंड पॉली सेच्ट्रेट फटी एसिड जो की इस्पायर उनलना के केमिकल कॉंश्टिट्टॉंट है अब बात करते हैं इस्पायर उनलना के यूस के ब अनुक्साइटिव को तो इसके इस हुआ इस पायर उनलना का अगला कोशिचन है नेम 2 हर्प्स एवर्लिन डेंटल केर विद्धा दियर बायोलोच्कल सोर्स इसमें दो हर्प्स को लिखना है जो की डेंटल में यूस किया जाते हो इसमें से पहला है क्लोब जिसका Mitra सोअब इसमें केमिकल कोंस्ट्रीटिन पाए जाते हैं टुगे नौल फैन गեղोटोनिक हैसी ऑगला है इसका बायोच्रीभ पीस विखने इसमेंडल कोंसुच्री पाया जाते हिए सरक्यूमिन tea मय टीमेटांट औकỉ सरक्यूमिन इसमें केमिकल कॉंजटर नहीं अच्छा था फिर भी हम लिख दिये हैं सो फ्रेंड्स लॉंग स्वारी स्वाट एंसर यहां से समप्त होता है अगली वीडियो हम इसके लॉंग एंसर के बारें बात करेंगे इसका नोट्स आपको टेलिग्राम और वाटसब गुरूप पे अपलोड कर दिया जाएगा अगर आप टेलिग्राम और वाटसब गुरूप जॉइन नहीं किये हैं तो आप चैनल दिस्क्रिप्सम ने जाके लिंक दिया गया आप जॉइन कर सकते हैं अगर वीडियो आपको प्रसंद आया हो तो इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जाते से ज्यादा सेयर करें थाइंक्यू सो मच